हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। तो आज का टॉपिक है हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर। तो आजकल हम देख सकते हैं कि एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम हुई है जो बहुत सारे लोगों में दिखाई दे रही है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हाइपरटेंशन क्या है, क्यों होता है, किससे होता है, हाइपरटेंशन होने के बाद कौन से लक्षण दिखाई देते हैं और इसकी ट्रीटमेंट क्या है और इसे कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है, और जब हम इसे नेग्लेक्ट कर कर ऐसे ही छोड़ देते हैं तब कौन से कॉम्प्लिकेशंस दिखाई दे सकते हैं, ये सब डिटेल में देखेंगे। तो ये वीडियो एंड तक देखिए। हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर को समझने से पहले हम ब्लड प्रेशर क्या होता है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर क्या होता है, ये देखते हैं। तो ब्लड प्रेशर क्या होता है, जैसे इसके नाम में है ब्लड यानी खून, प्रेशर यानी फोर्स या दबाव। ये फोर्स या दबाव किसके ऊपर रहता है, तो हमारे खून की नसों के ऊपर, आर्टरीज के वॉल के ऊपर रहता है, जिसे ब्लड प्रेशर कहते हैं। जब हमारा हार्ट यानी दिल जब खून को पंप करता है, ब्लड को पंप करता है, ये खून जो है खून की नसों में एक फोर्स के साथ, एक दबाव के साथ पूरे शरीर में दौड़ता है, सर्कुलेट होता है। तो इस खून के प्रेशर को, आर्टरीज के वॉल के ऊपर जो प्रेशर डालता है, उस प्रेशर को ब्लड प्रेशर कहते हैं। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो है 120/80 mmHg रहता है। इसमें 120 जो है इसे सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं और 80 mmHg जो है इसे डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। सिस्टोलिक प्रेशर यानी जब हमारा हार्ट ब्लड को पंप करता है तब हमारे आर्टरीज के वॉल के ऊपर खून का जो प्रेशर रहता है उसे सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। ये थोड़ा सा डायस्टोलिक प्रेशर से ज़्यादा रहता है, हाई रहता है। डायस्टोलिक प्रेशर यानी जब हमारा हार्ट खून को पंप करता है उसके बाद थोड़े सेकेंड्स के लिए रेस्ट करता है, तब हमारे आर्टरीज में जो खून का प्रेशर रहता है उसे डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। तो हमारा नॉर्मल बीपी जो है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो है 120/80 mmHg रहता है। इसमें 120 mmHg जो है सिस्टोलिक प्रेशर है और 80 mmHg जो है डायस्टोलिक प्रेशर है। तो हमारा बीपी जो है स्पिग्मोमैनोमीटर से मेजर किया जाता है। तो अब देखते हैं हाइपरटेंशन किसे कहते हैं। तो जैसे कि मैंने पहले कहा था, हमारा नॉर्मल बीपी जो है 120/80 mmHg रहता है।
लेकिन अगर आपको आपका बीपी बहुत दिनों से 120 बाई 80 से ज़्यादा दिखा रहा है, जैसे कि सिस्टोलिक प्रेशर जो है 140 या फिर 140 के ऊपर दिखा रहा है और डायस्टोलिक प्रेशर जो है 90 या फिर 90 से ऊपर जा रहा है, तब इस कंडीशन को हम हाइपरटेंशन या High bp कहते हैं। तो आइए देखते हैं हाइपरटेंशन क्यों होता है, किन कारणों की वजह से होता है और इसके टाइप्स क्या है। तो हाइपरटेंशन के मेनली टू टाइप्स आते हैं, एक आता है प्राइमरी हाइपरटेंशन, दूसरा आता है सेकेंडरी हाइपरटेंशन। प्राइमरी हाइपरटेंशन जो है 90 टू 95% लोगों में प्राइमरी हाइपरटेंशन दिखाई देता है। इसमें हमें एग्जैक्ट कॉज मालूम नहीं होता है, अननोन कॉज की वजह से जब हाइपरटेंशन होता है इसे प्राइमरी हाइपरटेंशन कहते हैं। इसमें हमारा जो बीपी है ग्रेजुअली डेवलप होता है। तो ये क्यों होता है, इसके रिस्क फैक्टर्स क्या है? तो सबसे पहला जो है जेनेटिक फैक्टर्स की वजह से या फिर फैमिली हिस्ट्री की वजह से। अगर आपके घर में किसी को हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम थी तो आगे चलकर आपको भी हाइपरटेंशन या High bp आ सकता है। दूसरा जो है लाइफस्टाइल की वजह से, अगर आपकी लाइफस्टाइल जो है सेडेंट्री है, यानी ओनली खाना पीना सोना, कुछ फिजिकल एक्टिविटीज़ नहीं करना, तब आगे चलकर आपको भी हाइपरटेंशन आ सकता है। या फिर ओबेसिटी की वजह से, मोटापे की वजह से भी हाइपरटेंशन आ सकता है। या फिर खाने में सॉल्ट ज़्यादा लेने की वजह से, सॉल्ट में जो है सोडियम रहता है जो वाटर रिटेंशन करता है। वाटर रिटेंशन होने की वजह से क्या होता है, ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है। जब ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है तब आर्टरीज के वॉल पर प्रेशर भी ज़्यादा गिरता है, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन हो सकता है। और ओबेसिटी में क्या होता है, यानी अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, आप स्थूलकाय के व्यक्ति हो, इससे क्या होता है, आपका जो बॉडी सरफेस है ज़्यादा रहता है, जिसकी वजह से हार्ट को जो है खून ज़्यादा पंप करना पड़ता है, हार्ट के ऊपर ज़्यादा प्रेशर गिरता है, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन हो सकता है। या फिर जो लोग सेडेंट्री लाइफ जीते हैं, फैटी फूड ज़्यादा खाते हैं, बाहर का जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, या फिर तले हुए पदार्थ, ऑयली पदार्थ ज़्यादा खाते हैं, उन लोगों में क्या होता है, उनकी जो आर्टरीज रहती है, खून की नसें रहती है, उसमें फैट डिपोजिशन होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जो खून की नसें होती है नैरो बन जाती है, जिसकी वजह से हाइपरटेंशन हो सकता है।
या फिर बैड हैबिट्स की वजह से, यानी जो लोग टोबैको, अल्कोहल, स्मोक करते हैं, उनकी जो खून की नसें होती है उसकी लाइनिंग डैमेज हो सकती है या फिर वो खून की नसें नैरो हो जाती है, जिसकी वजह से भी हाइपरटेंशन या BP हो सकता है। या फिर अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, तनाव रहता है, तब भी आपको हाइपरटेंशन या High bp हो सकता है। नेक्स्ट आता है एज फैक्टर, यानी अगर आपका एज जो है 60 साल के ऊपर है तब आपको हाइपरटेंशन आ सकता है। या फिर मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स की वजह से, यानी अगर आपको शुगर की बीमारी है, डायबिटीज़ की बीमारी है, तब भी आपको हाइपरटेंशन या High bp आ सकता है। अब देखते हैं सेकेंडरी हाइपरटेंशन। इसमें क्या होता है, किसी कारण की वजह से, किसी दूसरी बीमारी की वजह से हाइपरटेंशन डेवलप होता है, High bp डेवलप होता है। जैसे कि अगर आपको किडनी की बीमारी है, किडनी में कुछ प्रॉब्लम हुई है, या फिर एड्रेनल ग्लैंड में कुछ प्रॉब्लम हुई है, या फिर आपका एओर्टा कंस्ट्रिक्ट हुआ है, नैरो हुआ है, या फिर आपको प्री एक्लम्पसिया हुआ है, यानी प्रेगनेंसी में भी हाइपरटेंशन हो सकता है, या फिर कुछ मेडिकेशंस लेने की वजह से, जैसे कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव लेने की वजह से, या फिर ऑन काउंटर जो कोल्ड की मेडिसिन मिलती है, पेन किलर्स मिलते हैं, उनको लेने की वजह से, या फिर कोकेन ड्रग्स लेने की वजह से, या फिर जिन लोगों को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम है उन लोगों में भी हाइपरटेंशन डेवलप हो सकता है। तो आइए देखते हैं हाइपरटेंशन में कौन से सिम्टम्स दिखाई देते हैं, कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। तो सबसे पहले आपको बहुत ज़्यादा तेज़ सिर दर्द होता है, इसके साथ आपको चक्कर आता है, आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, आपको जी मचलाता है, उल्टियाँ होती है, कभी-कभार आपके नाक से खून दिखाई देता है जिसे एपिस्टैक्सिस कहते हैं, या फिर आपकी जो हार्ट बीट है उसमें वेरिएशंस दिखाई देते हैं, सांस फूलने लगती है, थोड़ा सा काम करते ही थकावट, कमज़ोरी महसूस होने लगती है। इसके साथ साथ आपके कान में एक आवाज़ सुनाई देता है, टक-टक आवाज़ सुनाई देती है, जो हार्ट बीट की तरह महसूस हो सकती है। अगर आप हाइपरटेंशन को बिना ट्रीट करे ऐसे ही छोड़ते हैं तब कौन से कॉम्प्लिकेशंस दिखाई दे सकते हैं? तो आपके ऑर्गन्स जो है फेल हो सकते हैं, जैसे कि किडनी फेल्योर हो सकती है, हार्ट फेल्योर हो सकता है, हार्ट अटैक आ सकता है, या फिर स्ट्रोक हो सकता है, या फिर रेटिनोपैथी हो सकती है, यानी आपकी आंखों में जो ब्लड वेजल्स है वो रप्चर हो जाती है, जिसकी वजह से आप अंधे हो सकते हो, आपका विजन लॉस हो सकता है, या फिर टेम्परेरी हेमिप्लेजिया हो सकता है। तो ये सभी कॉम्प्लिकेशंस आपको दिखाई दे सकते हैं। बहुत सारे लोगों में हाइपरटेंशन के सिम्टम्स दिखाई नहीं देते हैं, लक्षण दिखाई नहीं देते हैं, जिसकी वजह से इसे साइलेंट किलर भी कहा जाता है।
अगर आपको हाइपरटेंशन हुआ है, हाइपरटेंशन के सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, लक्षण दिखाई दे रहे हैं, तब आपको क्या करना चाहिए, तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और हाइपरटेंशन के लिए एक प्रॉपर ट्रीटमेंट लेनी चाहिए। और इसके साथ साथ आपको रोज़ाना प्राणायाम, योगासन, एक्सरसाइज या फिर वॉक वगैरह करना चाहिए और अपनी लाइफस्टाइल में चेंजेस लाने चाहिए। जैसे कि अगर आप सेडेंट्री लाइफ जीते हो तो उसे छोड़ देना चाहिए, रोज़ाना फिज़िकल एक्टिविटीज़ करनी चाहिए, एक्सरसाइज, वॉक करना चाहिए, या फिर अपने खाने में जो भी ऑयली फैटी फूड लेते हो, तले हुए पदार्थ लेते हो या फिर जंक फूड लेते हो, उसे छोड़ देना चाहिए। खाने में एक healthy diet, balanced diet, light food लेना चाहिए। अगर आपका वज़न बढ़ा हुआ है, आप ओबेस हो, तो आपका वज़न जो है धीरे धीरे घटा लेना चाहिए, ग्रेजुअली वेट लॉस करना चाहिए। इसके साथ साथ आपको अपने खाने में सॉल्ट इंटेक कम करना चाहिए, टी कॉफ़ी कम लेना चाहिए, या फिर आपकी जो भी बैड हैबिट्स है जैसे कि अल्कोहल लेना, टोबैको खाना, इसे पूरी तरीके से अवॉइड कर देना चाहिए। या फिर अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, तनाव होता है, तो इसके लिए आप रोज़ाना मेडिटेशन कर सकते हो, थोड़ा सा वॉक वगैरह कर सकते हो, जिसकी वजह से आपका हाइपरटेंशन जो है कंट्रोल में आ सके। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। धन्यवाद।